Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ITBP Indo Tibetan Border Police Force की न्यू Recruitment Notification के बारे में और इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो ये नोटिफिकेशन है ITBP में, ये फ्रेंड्स आपके यहाँ पर जारी की गई है कांस्टेबल ड्राइवर रिक्रूटमेंट 2023 नोटिफिकेशन के लिए, जिसके लिए फ्रेंड्स आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस वैकेंसी या नोटिफिकेशन से रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर, जहाँ पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स ये ध्यान रखिएगा, जो ये नोटिफिकेशन है अभी आपको ITBP की ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि ये नोटिफिकेशन जारी हुई है DAVP की वेबसाइट पर, और DAVP की वेबसाइट पर जाकर आप इसका नोटिफिकेशन चेकआउट कर सकते हैं, या फ्रेंड्स इसका ऑफिशियल शॉर्ट नोटिस आप Jobrasta डॉट कॉम से डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स बात करेंगे इसके नोटिफिकेशन के बारे में, और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, आपका ITBP का ये ऑफिशियल शॉर्ट नोटिस है, जो कि Recruitment है पोस्ट ऑफ कांस्टेबल ड्राइवर, और इसमें ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म इनवाइट किए गए हैं। सबसे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है, सबसे पहले ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जो इनवाइट किए गए हैं वो एलिजिबल मेल इंडियन सिटीजन से यहाँ पर किए गए हैं। और जो ये वैकेंसी है constable group C non gazette non ministerial post है, और ये फ्रेंड्स आपके टेम्परेरी बेसिस पर है, पर इसको परमानेंट कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ITBP में जितनी भी वैकेंसीज आती हैं वो टेम्परेरी बेसिस पर ही आती हैं, पर ये परमानेंट कर दी जाती हैं। सेलेक्टेड कैंडिडेट को सर्व करना होगा एनीवेयर इन इंडिया, आपकी कहीं भी पोस्टिंग हो सकती है या अब्रॉड में हो सकती है। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो एप्लीकेशन फॉर्म है ये ऑनलाइन मोड में ही आपको अप्लाई करना है। इसके बाद डिटेल्स आपको दी गई है वैकेंसीज की। तो सबसे पहले देखिए नेम ऑफ द पोस्ट है कांस्टेबल ड्राइवर, चार सौ अट्ठावन वैकेंसीज हैं, जिसमें जनरल में एक सौ पचानवे, एस सी में चौहत्तर, एस टी में सैंतीस, ओबीसी में एक सौ दस और ईडब्ल्यूएस में बयालीस वैकेंसीज आपकी रहेंगी। वैकेंसीज कम या ज़्यादा की जा सकती हैं। Recruitment dot I T B P police nic dot in से आप फ्रेंड्स इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स कुछ इंस्ट्रक्शंस आपको दिए गए हैं, साथ में आपसे कहा गया है टेन परसेंट ऑफ वैकेंसीज रिजर्व रहेंगी एक्स सर्विस मैन के लिए। बात करें इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस की, तो फ्रेंड्स सबसे पहले है एज लिमिट। अब एज लिमिट है इक्कीस से सत्ताईस साल, मिनिमम एज इक्कीस साल, मैक्सिमम एज सत्ताईस साल, और ये आपके जनरल कैंडिडेट के लिए एज क्राइटेरिया रहता है। इसमें देखिए मैट्रिकुलेशन पास आउट होना, मतलब टेंथ क्लास पास आउट होना आपका जरूरी है, और आपके पास एक valid heavy vehicle driving licence होना चाहिए। ये फ्रेंड्स टेंथ के साथ लाइसेंस होना जरूरी है, क्योंकि ये ड्राइवर की वैकेंसी है और यहाँ पर only heavy vehicle driving licence आपसे मांगा गया है। इसके बाद फ्रेंड्स कट ऑफ डेट की बात कर लेते हैं। तो देखिए क्रूशियल डेट जो है आपके एज लिमिट की, जो कि आपने यहाँ पर देखा होगा इक्कीस से सत्ताईस साल, ये फ्रेंड्स इसकी क्लोजिंग डेट छब्बीस जुलाई दो हज़ार तेईस आपकी रहेगी। इसका मतलब क्या है कि candidate should not have be born earlier than सत्ताईस जुलाई उन्नीस सौ छियानवे।
और लेटर देन 26 जुलाई 2002। तो यहाँ पर इस डेट से पहले और इस डेट के बाद आपका जन्म नहीं हुआ हो, अगर आप रिजर्व कैंडिडेट हैं उस कंडीशन में आपको छूट मिल जाएगी, एज रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ बताया गया है कि आप इस ऑफिशियल वेबसाइट से आप आवेदन करेंगे। डिटेल नोटिफिकेशन इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जल्दी ही अवेलेबल कर दिया जाएगा। इसमें फ्रेंड जो एग्जाम फीस है वो हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है और हंड्रेड रुपीज़ सिर्फ जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को पे करनी है। SC, ST, ex serviceman candidate के लिए कोई भी फीस यहाँ पर आपकी नहीं रहेगी। अगर आप इस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप फ्री ऑफ कॉस्ट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको यहाँ पर कुछ जानकारी दी गई है और उसके बाद बताया गया है सिलेक्शन प्रोसेस। अब देखिए जो सिलेक्शन प्रोसेस है इसमें आपका सबसे पहले फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट पीईटी और पीएसटी होगा, जो कि फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होता है। रिटन एग्जाम आपका होगा, वेरिफिकेशन होगा आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स का, प्रैक्टिकल टेस्ट आपका होगा, प्रैक्टिकल टेस्ट में स्किल टेस्ट जिसमें आपसे ड्राइविंग टेस्ट करवा के देखा जाएगा। इसके अलावा मेडिकल एग्जाम होगा या रिव्यू मेडिकल एग्जाम आपका यहाँ पर कंडक्ट किया जाएगा। तो जो भी ये स्टेप आपको दिए गए हैं इन स्टेप में आपको फ्रेंड्स यहाँ पर आपका सिलेक्शन प्रोसेस को क्लियर करना होगा और उसके बाद ही आपका इसमें फाइनल सिलेक्शन किया जाएगा। बात करें ऑनलाइन फॉर्म की तो ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे 27 जून 2023 से। लास्ट डेट है इसमें अप्लाई करने की 26 जुलाई 2023। तो फ्रेंड्स 27 जून को जैसे ही इसका लिंक एक्टिवेट होगा आपको फ्रेंड्स फॉर्म अप्लाई का वीडियो भी अवेलेबल करा दिया जाएगा और आप उस वीडियो को देखकर स्टेप बाय स्टेप सारी प्रोसेस चेक कर सकते हैं कैसे आपको इसमें फॉर्म को फिल करना है, अप्लाई करना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको सारी जानकारी प्रोवाइड कर दी है, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इस शॉर्ट नोटिस के वो मैंने प्रोवाइड कर दिए हैं। आप इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन को या जानकारी को Jobrasta डॉट कॉम पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अगर फ्रेंड्स आपको हमारी ये अपडेट पसंद आई है, आप चाहते हैं ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स आपको लगातार मिल सके, तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.